बताना चाहूँगी कि जैसा आप सब देख रहे हैं, corona का संक्रमण काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, तो यह अत्यधिक आवश्यक हो गया था कि एक से आठवीं के, यद्यपि पहले निर्णय लिया जा रहा था कि हम लोग स्कूल खोलना चाहते थे, पर जैसे कि अभी वर्तमान स्थिति में स्कूलों को corona का इतना अधिक ज़्यादा संख्या में प्रभावित हो रहे हैं, तो इसको दृष्टिगत रखते हुए पहले से आठवीं कक्षा के स्कूल बंद किए गए हैं और ये अभी पंद्रह अप्रैल तक के लिए निर्णय लिया जा चुका है। इस वर्ष पहले से आठवीं का जो आकलन भी किया जा रहा है वो प्रोजेक्ट बेस्ड आकलन किया जा रहा है बच्चों का, तो बच्चों को प्रोजेक्ट दिए गए हैं, वो घर से तैयार करके और लाएंगे और उसके आधार पर हमारे शिक्षक उसका आकलन करेंगे। और एक से पंद्रह अप्रैल, जैसा आपको विदित है कि गत वर्ष भी अपन ने डिजी लैब, जो हमारा डिजिटल लर्निंग एनहांसमेंट प्रोग्राम है, उसके अंतर्गत व्हाट्सएप के समूह बने हुए हैं। इन समूहों के माध्यम से अपन प्रातः नौ से दस बजे तक फिर से यही बच्चों को अपन व्हाट्सएप के माध्यम से जो पाठ्य सामग्री वो उपलब्ध कराएंगे। और इस बार अपन ये पाठ्य सामग्री रात्रि में भेज दिया करेंगे और हमारे शिक्षक उसको आगामी दिवस नौ से दस बजे के बीच में बच्चों तक पहुंचाएंगे। बच्चे इस सामग्री को देखेंगे और ये सामग्रियों में क्रिएटिविटी भी है, इसमें गतिविधियां भी हैं जो हमारे बच्चे उसको पढ़कर और अपनी छोटी छोटी एक्टिविटीज़ कर पाएंगे। इसके उपरांत रेडियो स्कूल का कार्यक्रम रहेगा, वो प्रातः दस से ग्यारह बजे तक और शाम को पाँच से साढ़े पाँच बजे तक चलाया जाएगा। जो ये रेडियो स्कूल कार्यक्रम है, इसमें कक्षा एक दो के लिए पाठ्यपुस्तक आधारित कार्यक्रम है और कक्षा तीन से आठ हेतु दक्षता उन्नयन कार्यक्रम चलाया जाता है और साथ ही साथ जॉयफुल लर्निंग की एक्टिविटीज़ भी हैं, ताकि बच्चे आनंदपूर्वक अध्यापन भी करें और आनंद भी लें उसका। इसी के साथ शाम को जो पाँच बजे से पाँच तीस बजे तक कक्षा एक से आठ तक के लिए शैक्षणिक सामग्री का प्रसारण किया जाएगा। तो ये तो बात रही रेडियो स्कूल की और डिजी लैब व्हाट्स ग्रुप की। इसके साथ ही साथ साथ अपन ने दूरदर्शन का भी उपयोग अपन अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए कर रहे हैं। और कक्षा एक से आठ के जो सिक्स टू एट के जो बच्चे हैं हमारे, इनके लिए दूरदर्शन में नियमित रूप से दैनिक रूप से ये कार्यक्रम चलाएंगे दोपहर बारह बजे से डेढ़ बजे तक। कक्षा छः से आठ के बच्चे हमारे, उसमें विभिन्न विषय गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान, इनकी कक्षाओं का प्रसारण किया जाएगा। इसको नाम दिया गया है क्लासरूम। इसके साथ ही साथ रविवार को हम लोग एक लाइफ स्किल मॉड्यूल, जीवन कौशल कार्यक्रम उमंग का प्रसारण करते हैं। यह कार्यक्रम सभी बच्चों के लिए है और उमंग कार्यक्रम में जीवन जीने के कौशल पर आधारित कार्यक्रम प्रसारित किया जाता है। तो आज मैं सभी अभिभावकों से अनुरोध करना चाहती हूँ कि इस corona संक्रमण को दृष्टिगत रखते हुए अपने बच्चों को बिल्कुल बाहर नहीं भेजें, और लेकिन घर में ये जो कार्यक्रम चल रहे हैं ये जॉयफुल लर्निंग के कार्यक्रम हैं, अपने बच्चों को जब अवश्य दिखाएं। हो सकता है आपको थोड़ी देर के लिए उनके साथ मोबाइल कभी व्हाट्सएप के लिए शेयर करना पड़ सकता है, या अगर मोबाइल में कोई दिक्कत है तो टीवी और रेडियो के कार्यक्रम भी हमारे समानांतर जारी रहेंगे। सभी अभिभावकों से अनुरोध है कि बच्चों के साथ अपने रेडियो या टीवी के ये टाइमिंग्स पर उनको दिखाने के लिए प्रयास करें। Thank you very much. सभी बच्चों को कहना चाहूँगी कि corona का बहुत संक्रमण है, इस संक्रमण काल में अपने को बेटा घर से बाहर बिल्कुल नहीं निकलना है। सभी मेरे बेटे बेटियों से यही कहना चाहती हूँ कि घर में रहकर अपने आप को बिल्कुल हिफाजत से रखें, अपनी सुरक्षा करें, अपने माता पिता की सुरक्षा करें, अपने नानी दादी की सुरक्षा करें, उनसे कहानियाँ सुनें। और जब आपको कुछ परिवर्तन चाहिए, हमारे कार्यक्रम निरंतर जारी रहेंगे। आप रेडियो और टीवी अवश्य देखें और इन कार्यक्रमों से आनंद उठाएं। Thank you very much.